स्वागत है आपका। आज हम लोग बात करेंगे अगर कोई इंसान ब्रह्मचर्य का पालन करता है तो उसके चेहरे पर कितने दिनों में चमक आ सकता है। अगर कोई इंसान चलो वीर्य एटलीस्ट बचा लेता है, फेस ग्लो कितने दिन में उसको मिलेगा, आज हम लोग इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। और मैं आपको अपना भी थोड़ा एक्सपीरियंस साथ में बताता चलूंगा, क्योंकि इस थंबनेल पर भी आपने देखा ही होगा कि जो मेरा पहला वाला चेहरा था बहुत ज़्यादा ऑयली था, एक्ने पिंपल भरे हुए थे यार, बहुत ज़्यादा मैंने सफ़र किया है पहले। उसके बाद मैंने ब्रह्मचर्य का पालन करना शुरू किया, मुझे रिजल्ट्स मिले कमाल के। तो मैं आपको बताता चलूँगा कि मैंने ऐसा क्या किया था। और दोस्तों मैं आपको खास इनवाइट करता हूं हमारे telegram पर, क्योंकि आज हम लोग एक स्पेशल इंसान के बारे में बात करेंगे जिन्होंने लाइफ टाइम ब्रह्मचर्य का पालन किया और उनकी उम्र उनकी उम्र 124 साल की है। सोचो, लेकिन दिखने में नहीं लगते वो। आपको मैं उनकी तस्वीर भी दिखाऊंगा, ठीक है, telegram पर हम लोग डिस्कस करेंगे उनके बारे में आज, ठीक है। तो आप telegram पर आइए, इस वीडियो के एंड होने के बाद मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ज्वाइन करिएगा हमें, ठीक है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी, ये आपको मोटिवेट भी करेगा, आप बहुत ज़्यादा खुश होंगे देखकर उनको, ठीक है। अब आता है मुद्दे पर। जहाँ तक बात आती है चेहरे की चमक को लेकर, लोग क्या करते हैं, ऊपर से बहुत सारी चीज़ें लगाते हैं। क्यूकम्बर लगा लो, इससे आपका चेहरा चमकेगा, रोज़ वाटर लगाओ वगैरह वगैरह, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप अंदरूनी क्या इलाज कर रहे हो इसका? क्या आप जड़ तक जा पा रहे हो? पहले मैं भी ऐसा ही करता था। मैं क्या करता था पता है, मैं दुनिया भर की क्रीम लगाता था, सोचता था कि इससे मेरा चेहरा चमकेगा, लेकिन पासा उल्टा पड़ गया। मुझे बहुत सारे पिंपल और एक्ने और एक्स्ट्रा होने लगे, साइड इफ़ेक्ट्स, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि किसी भी बंदे को, किसी भी इंसान को ऐसा ना हो, सबको फेस ग्लो मिले। कैसे मिलेगा, एक एक करके हम इसको कवर करते हैं। दोस्त मुझे आप बताइएगा कि अगर आपकी उम्र मान लीजिए 50 साल की है, मान लीजिए 50 साल की है, और आप दिखने में 35 के लगे तो कैसा होगा? मज़ा आएगा? अगर आप चाहते हैं ऐसा तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, ठीक है। अगर आप ब्रह्मचर्य का भी पालन कर रहे हैं तो आप कमेंट में बताइए कि आपका एक्सपीरियंस इसको लेकर क्या कहता है, अंडरस्टैंडिंग, सब कुछ आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइए हमें, बहुत अच्छा होगा। किसी की ज़िंदगी बदल सकती है आपके कमेंट से। जहाँ तक बात आती है फेस ग्लो की, तो याद रखिए कि हमें अंदरूनी सफाई पहले करनी पड़ेगी।
एक पॉइंट सबसे ज़्यादा लोग मिस कर जाते हैं, वो है करेक्ट ब्रीदिंग, सांस लेने का तरीका। क्योंकि रिसर्चेस बताती हैं कि अगर कोई इंसान तेज मात्रा में सांस ले रहा है, मान लो जो लोग धूम्रपान करते हैं, उनकी एक मिनट में जो सांस लेने की तीव्रता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई होती है। एक इंसान अगर एक मिनट में कैलकुलेट करे तो करीब करीब 18 बार वो सांस लेता है। तो एक तरीका ऐसा खोजा गया है, और ये रादर बहुत पुराना तरीका है, अभी हमारा वेस्टर्न डॉक्टर्स इसके बारे में बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं कि सांस अगर कोई इंसान काबू कर पाए और एक रिदम हो सांस लेने की तरीके में, तो वो इंसान अपनी ज़िंदगी का आयु सब कुछ बढ़ा सकता है। ठीक है, तो अगर आप सही मायने में चाहते हैं कि 50 में पहुंचने पर भी आप 35 के लगे, तो सांस लेने के तरीके को थोड़ा सा ध्यान में रखें। अगर आप ये कंसिडर करें कि भाई मुझे तो करना है, अब ठीक करना है इसको, क्योंकि मेरी ब्रीदिंग पैटर्न बहुत इरेगुलर है, जल्दी जल्दी सांस लेता हूं मैं, क्या करें इसका? सबसे पहले आप प्राणायाम का अभ्यास करें, मेडिटेशन करें। अगर आप हर दिन पाँच मिनट से शुरुआत करके जाएं, अगर 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, 25 मिनट, तो आप महसूस करेंगे कि आपकी ब्रीदिंग पैटर्न बहुत ज़्यादा बेहतर हो गई है पहले से। पुराने ज़माने के ऋषि मुनियों की आयु लंबी होती थी, उसका एक बहुत बड़ा कारण है रेगुलर डीप ब्रीदिंग, जो एक नॉर्मल इंसान नहीं कर पाता, जल्दी जल्दी सांस लेता है, छोड़ता है। और जहां तक बात आती है स्किन ग्लो की, तो उसकी शुरुआत होगी अंदर से। आयुर्वेद में कुछ ऐसे रसायन बताए गए हैं, जैसे कि आंवला हो गया, जो एंटी एजिंग है। अगर आप एक आंवला भी कंज्यूम करते हो हर दिन, तो आप कुछ ही दिनों में बहुत बड़ा डिफरेंस देखोगे अपने स्किन हेल्थ को लेकर। और देखो, आप जितनी भी चीज़ें लगा लो अपने स्किन पर, लेकिन अगर आपका शरीर अंदर से डिटॉक्स टाइम टू टाइम नहीं हो पाता, तो वो चेहरे पर चमक नहीं आ सकता, वो पोटेंशियल जो है वो बाहर निकल कर नहीं आएगा। जितना आपके चेहरे पर चमक होना चाहिए वो नहीं आ पाएगा जब तक कि आप अपने शरीर को डिटॉक्स नहीं करते। और डिटॉक्स की जहां तक बात आती है तो भाई उपवास से बेटर और क्या हो सकता है। तो मैं एक खास तरीके का इस्तेमाल करता हूं उपवास रखने के लिए। मैं क्या करता हूं, सुबह से लेकर शाम तक भोजन करता हूं, जो भी खाना होता है वो खाता हूं। उसके बाद से डिनर मेरा जल्दी हो जाता है और फिर मेरा जो ब्रेकफास्ट है और जो आज का मेरा डिनर है उसके मध्य में बहुत ज़्यादा अंतर आ जाता है। तो एक तरह का इंटरमिटेंट फास्टिंग वहां पर मेरा हो गया। तो उससे क्या होता है, मेरा डाइजेशन सही रहता है, स्किन के लिए अच्छा है और आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करोगे। अगर आप कुछ दिनों के लिए भी ना अपना डिनर जल्दी कंप्लीट कर पाते हो तो देखोगे यार आप एक अलग लेवल के इंसान बनोगे वहां से। लोग इसको बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं, ट्राई नहीं कर पाते हैं, भूख लग जाती है, लेकिन अगर आप कर पाएँ तो यार 21 दिन 22 दिन के बाद हैबिट पड़ेगी इस चीज़ की, आप डिनर जल्दी कर पाओगे और आपको इसके कमाल के बेनिफिट्स मिलते हैं। अब आते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल पर, ज़रूरी सवाल जो था हमारा, brahmacharya Se Face Glow Kitne Din Mein मिलेगा हमें? तो देखो, मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ, इससे आप अंदाज़ा लगा पाएंगे बहुत अच्छा। देखो, जब मैंने पहली बार 30 दिन पार किए थे ब्रह्मचर्य के, मुझे बहुत बड़ा डिफरेंस वहीं पर देखने को मिला था। क्योंकि मैं क्या करता था, ब्रह्मचर्य के साथ में मैं फास्टिंग भी करता हूँ, मैं सलाद खाता हूँ 2 बार, ठीक है। तो अगर आप इतना कुछ कर पाएँ तो आपको भी 30 दिन में अंतर देखने को साफ तौर पर मिलेगा। लेकिन अगर आप उतना नहीं कर पाए, अगर आप टाइमली एक्सरसाइज नहीं कर पाते, योग नहीं कर पाते, प्राणायाम नहीं कर पाते, भाई मैं पहले दिन से प्राणायाम कर रहा हूं, पहले दिन से सुबह सुबह उठकर, अगर आप कर पाए तो आपको भी 30 दिन में अच्छे खासे रिजल्ट मिलेंगे। आपको बस थोड़ा सा इंतजार करना होगा, जैसे ओजस बनता है आपको चेहरे पर ही उसका असर देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको चेहरे पर देखने को मिल जाएगा साफ तौर पर, एक प्यारी सी लेयर बनती है, पता है, एक स्मूथ सा लेयर बनता है चेहरे पर। और मैंने खुद इसको ऑब्जर्व किया है कि भाई कमाल की एक लेयर बनती है स्किन पर, एक चमक आती है, एकदम शहद जैसा होता है ना, उस तरह का लेयर बनता है। और ये आप महसूस करोगे जब आप ब्रह्मचर्य का पालन कर पाओगे अच्छे से, तो ये चीज़ें दिखती हैं, लेकिन उसी को दिखेंगी साफ तौर पर जो सही मायने में हिम्मत करेगा ब्रह्मचर्य पालन करने का। दोस्तों, आज मैं खास telegram पर एक ऐसे इंसान के बारे में भी बताने वाला हूं, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि 124 साल अगर कोई इंसान ब्रह्मचर्य का पालन कर सकता है, लेकिन दिखने में बहुत ज़्यादा कम उम्र के लग रहे थे वो, भाई मज़ा आ गया देखकर। तो उनके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस करने वाले हैं आज telegram पर। आप आइए और मोस्ट वेलकम. मैं आपको telegram का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आकर आप भी जुड़िए। इसी तरह ब्रह्मचर्य का पालन करते रहिए। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अगर आपको कुछ भी पूछना है आप पूछ सकते हैं ब्रह्मचर्य को लेकर। मिलता हूं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना।